जीवियोर्स इससे मैं रिपीट मचली फ्रोश पे आया हूँ इनका नीजे ड्रश भी लिखा हुआ है रहमाम पुरा आर्केड है यह बहुत अच्छी शाफ है यहां पे तवा, पीस और तवा, कीमा यह सब दिशें इनके पास मजूर है और बहुत ही अच्छी है रेसिपी त्यार करते हैं तो आईए देखते हैं इनसे मैं पहले कीमे की तवा, कीमा की रेसिपी बनवा रहा हूँ आईए इसको ट्राइए करते हैं इनकी ये रेक लिस्ट लगी हुई है इसमें हर पीस का इन्होंने रेक सेपरेटी मेंचन किया है जी वियोर्स ये अब हमारा आड़ो शुरू होने लगा है ये है चिकन तवा कीमा इसके लिए ये प्यास स्लाइस काट रहें ये इन्होंने तवे पे प्यास डा दी है अब ये अपना कीमा एड़ करेंगे पीछ में ये देखें ये चिकन का कीमा है और ये टमाटर की ये इसमें इन्होंने एड़ किया और इसको अब ये कुख करेंगे 10 से 15 मिंट हमें ये लगेंगे ये बीच में इन्होंने कुटी मिर्ज डाली है सुल्ट डाला है अब टेबल स्पून और इन्होंने सुरफ मिर्च की पीच में एड़ किये है यह बड़ी मिज़दार रेसिपी है आप जरूर प्राई कीजिएगा यह थोड़ा सा इन्होंने पानी पीच में डाला है तांके मसाला साही तरह चिपके ना हो और पुक हो जाए पीच को त्यार करेंगे काफी एक्सपीरियंस की शेफ है इन्होंने दम दे दिया है उपर से कवर कर दिया है अभी यह इसमें चीजें एड़ करेंगे जिंजर गार्लिक यह सारा इसमें यह काट रहे हैं चौप करें यह इन्होंने ग्रीन चिलीज ली है यह बीच में एड़ करें यह बड़े अच्छे शेफ हैं अब यह देखें अभी यह दो से तीन मिनिट इसको कोक करेंगे साथ यह अपनी टकटक पिक लगे हुमें आपको यह वीडियो और रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दावा फूड और विलाओ को लाइक करें शेर करें और बेल बटन को प्रेस करें आपका शुक्रिया अभी यह इसको इन्होंने स्टीम पे लगाया हुगा है कितने मिनट यह लगाएंगे अभी दम कितनी मिनट का है पांच मिनट का यह दम देंगे वियूर्स यह इसकी लोकेशन मैं साथ सेंट कर दूँगा यह बादरोड से नीचे उतरें तो साथ ही रिमानपुरे का अलाका है और यह बहुत ही आला है जगा है रेर्ड्स की यहां पे बहुत कम है रवीयोर्स यह द देखे इन्हों ने पहले सिटीम देनेके बाद इन्हों ने जड़ मिनट को इन्हों नेगर है इसमें आयल डाला है आही डालला है और इसमें गरीन चिली बगस बगारा इन्होंने द्निया मिक्स किया है और इसको अब ये इसमें क्रीम डाल परे है बहुत ही अच्छी रेशिपी त्यार हो रही है और बड़े अच्छे तरीके से ये इसको कुप करें इन्होंने चार से पांच मिनिट इसको दब में रखके तो उसके बाद इसमें आर्ल डालके इसको अच्छी तरह फ्राई किया है और इसमें दही के मसाले भी एड़ी दही बाकी ये आपके सामने इनों ने क्रीम भी एड़ किया है और हमारी ये जो डिश है आलमोस ये डन हो गई है ये ओनर है आप नहीं है वियोर्स इनके रेट बहुत आला है आप भी जरूर आईएगा और ट्राई कीजिएगा लहोर में ऐसे रेट बहुत ही कम डेस्टरूर्स में है ये 120 रुपीज में ये चिकन कीमे की तवा चिकन कीमा की ये प्लेट दे रहे और 160 का ये तवा पीस दे रहे है फ्राई काके तवे पे ये बना दे और ये कड़ाई भी तवा में बनाते हैं आप से दुबारा मैं इनके पास आऊँगा और इनको इनसे इनकी जो बाकी डिशीज हैं खिश भी और वो भी यहां पे मैं आपको बनवाते दिखाऊँगा फ्राई करेंगे अभी ये हम आडर ये हम आडर साफ होने लगा है करवाना प्यां की बाद में अभी इसका आडर हम यहां पे मैं इसको तेज़ करूँगा और फिर इसको आडर ये देखें बहुत ही खुश्चुरत हवा चिकन हमारा त्यार हो गया है ये देखें ये हमारे शेफ हैं बहुत ही अच्छे हैं इन्होंने हमारे साथ तावन किया है ये देखें और ये डिश सारी हमारी त्यार हो गई है ये देखें ये डिश होट होके हमारे पास आगे और बहुत ही अच्छी सर्विंग है साथ इसके योगर्ट है राइता है और नान है और इसको प्राइट करें आप भी जरूर इसको बनाईएगा और देखिएगा या यहां पर विजिट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें बहुत शुक्रिया तवा कीमा चिखन बहुत ही आला रेसिपी आपका नाम क्या है बाई यह जी मच्छी में मच्छी एक्सपरड़ है यह है इनकी मच्छी बहुत ही आला आप मसाला कौन सा इसमें डालते हैं अच्छा इसमें मिक्स करते हैं और फिर इसको इसको कि रखते हैं एक आज दिन जी दो दिन के लिए रखते हैं दो दिन के लिए रखते हैं तो फिर उसके बाद फिर इसको अड़े पे लगाके तो इसको यह फ्राई करते हैं यह आपका गी है क्या है यह सरसो का आयल में वियूर्ज यह फ्राई करते हैं और इनकी फिस्ट जो है बहुत ही आला है किस तरह केज़ी है 640 रेट है जी रेट भी अब ही बहुत अच्छा है और ये बहुत ही अच्छी मचली ये फ्राई करते हैं आप भी यहां पर आईएगा और इसको जरूर ट्राई कीजिएगा